Good evening everyone. Gold पे एक बहुत बड़ी न्यूज़ आई है, जैसा कि आप ये टेप देख पा रहे हैं क्या हुआ है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, उसका क्या इम्पैक्ट रहने वाला है गोल्ड कमोडिटीज पे, X A U, X A U S D पे बात करेंगे, गोल्ड स्पॉट यूएस डॉलर पे बात करेंगे, गो, आ, अपना गोल्ड मिनी फ्यूचर के बारे में, इंडियन मार्केट के बारे में बात करेंगे, तो इसके बारे में डिटेल में एनालिसिस करेंगे क्या लेवल्स रहेंगे, और गोल्ड मिनी फ्यूचर पे भी हम बात करेंगे कि गोल्ड मिनी फ्यूचर के क्या टारगेट्स रहेंगे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं दोस्तों, और ध्यान रखिएगा दोस्तों, कल मंडे मुझे लगता है कि गोल्ड में बहुत ही क्रूशियल होने वाला, पता नहीं मंडे मुझे लग रहा है कि सबके लिए क्रूशियल होने वाला है, natural gas, crude oil and gold के लिए भी। दोस्तों अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल दबाना जरूर करना। अगर आपको ये करता है तो आपको वीडियो के अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलेंगे, और इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। तो जल्दी से दोस्तों उस न्यूज़ पे आ जाते हैं कि वो न्यूज़ है क्या भाई। देखिए मैंने आपको हमेशा से बताया, यू नो डॉलर, मैंने आपको डॉलर को दो चीजों से कहा। देखो हर करेंसी की अगर कोई गारंटी होती ना तो वो होती है एक तो गोल्ड, और अगर यूएस डॉलर की बात करें तो वो क्रूड ऑयल भी इसमें आप एड ऑन कर दो, ठीक है ना। तो गोल्ड हमेशा किसी कंट्री की बैकबोन होता है, यू नो कोई सी भी कंट्री ले लीजिए आप, ग्लोबल वर्ल्ड में कोई सी भी कंट्री ले लीजिए, चाइना दबा दबा के गोल्ड खरीद रहा था यूएई से, इंडिया ने अभी अ, अ, मतलब, अ, ट्रेड डील साइन की है यूएई के साथ गोल्ड खरीदने के लिए सस्ते दामों में, राइट। तो पूरा world, you know Asian market gold खरीदने, जैसा मैंने पुराने वीडियो में बताया, आप जाके मेरे अगर पुराने ग्रो-, गोल्ड की वीडियोस देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि पूरी एशियन मार्केट है ना गोल्ड खरीदने में लगी हुई है। और जैसा कि बताता हूँ, जब डॉलर स्ट्रांग होता है तो गोल्ड पे क्या इफेक्ट पड़ता है और क्रूड ऑयल पे क्या इफेक्ट पड़ता है मैं आपको बता चुका हूँ, राइट, ठीक है ना। तो यहाँ पे यही न्यूज़ है, इसका मैं हिंदी में अनुवाद भी कर लूंगा, पहले मैं इंग्लिश में पढ़ लेता हूँ आपके सामने कि strong dollar slow India's gold buying spree and why it was, ऐसा क्यों हुआ है, I'll tell you, right. A strong US dollar is waiting on Indian gold and silver demand, right? India is almost in the middle of its annual festive seasons when demand for the gold and silver peaks. India gold rates are influenced mainly by US interest rate and the dollar relationship with Indian rupees. I'll tell you what exactly it is. मैं आपको बताऊंगा कि क्या बोलना चाह रही है, लेकिन आगे चल के पढ़ लेते हैं। तो October to December is always an interesting quarter in India, especially regarding gold and silver price and their associated demand. For several reasons, this October is going to be less than idea. India is almost. तो देखिए दोस्तों, ये क्या बोलना चाह रहे हैं कि इस चीज में इन्होंने दो या तीन पॉइंट, तीन पॉइंट्स मेंशन किए हैं। देखो पहला पॉइंट क्या है, strong US dollar is waiting on Indian gold and silver demand, right, ठीक है ना। कैसे कर रहा है, देखिए यूएस जब डॉलर मजबूत होता है तो क्या होता है, रूपी कमजोर हो रहा है, ठीक है ना। आज एक डॉलर इक्वल टू 82 रुपीज है, राइट, ठीक है ना। अभी भी देखो ट्रेड तो गोल्ड का यूएस में ही हो रहा है, हालांकि बातें चल रही है कि हम लोग करेंसी में करेंगे, दूसरी करेंसी में ट्रेड करेंगे, बट फिलहाल तो वैसे ही हो रहा है ना। तो अब जब डॉलर बढ़ता जाता है तो गोल्ड की प्राइसेस बढ़ती जाती है, जितने में हम गोल्ड खरीदेंगे उसकी प्राइस बढ़ती जाती है, राइट, ठीक है ना। तो India is almost in the middle of, और हमारा क्या एनुअल फेस्टिंग सीजन है, हालांकि एनुअल फेस्टिंग सीजन से मुझे नहीं लगता कोई ताल्लुक है, क्योंकि वैसे ही लोगों के पास घर में काफी सारा सोना पड़ा हुआ है, राइट, ठीक है ना। Indian gold rate are influence mainly by the US interest rate and the dollar relationship with the Indian rupees, जो मैंने बता ही दिया आपको, राइट, क्योंकि जितना ज्यादा यूएस का डॉलर स्ट्रॉन्ग होगा उतना ही ज़्यादा हमारे लिए सोना महंगा होता जाएगा, राइट। और सोने की डिमांड क्या होती है, कम होती जाएगी दोस्तों। अक्टूबर तो अब देखो यहाँ पे प्राइस पे क्या फर्क पड़ेगा मैं बता देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ, the India is one of the world's two biggest consumer of gold, the other being is China. China हमेशा नंबर वन रहता है, right. Unfortunately it's also the biggest number importer of silver, physical gold buying just ahead of the festival. Of course, the low retail price was great news for the consumer. Still, whether or not they will buy, I mean, today's high inflation rate is another question altogether, or lack of buying, right? In anticipating high local demand, perhaps generate the inter- intergovernment reduce. Unfortunately, Indian inflation remains high almost everywhere in the world. For this reason, investors continue to look for better, safer price for their money. Generally, this means like, for instance, global. Uh, तो कुल मिला के देखिए globe price in India too nearly reflected the same up and downs. India remain the mercy of dollar and the Fed. So दोस्तों क्या होने वाला है अब इस चीज़ का, अब आप मुझे comment सेक्शन में दिखाइए। अगर आपको अभी मेरे साथ साथ इतने वीडियोस देखे अगर आपने, अगर आपको नॉलेज और स्किल मिली तो comment सेक्शन में लिख के बताइए कि दोस्तों क्या होने वाला है, आपको क्या लगता है, ठीक है ना। जल्दी से आप फटाफट comment कर लीजिए, नहीं क्यों मैं तो बता ही दूंगा अभी आपको, राइट। तो देखिए गोल्ड में क्या होने वाला है, अब मैं गोल्ड के इस पर चला जाता हूँ। सबसे पहले तो यूएस के मार्केट पर चला जाता हूँ, ठीक है ना। यूएस के मार्केट क्या है, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन, मैंने आपको बोला था कि यूएस का मार्केट गिरेगा। देखिए मैं आपको हमेशा एक चीज़ बता देता हूँ, मैंने आपको पहले भी एक वीडियो बना के बोला गया है कि यूएस क्या कर रहा है, फेड राइट हाइक कैसे कर रहा है वो, कभी सोचा आपने? आरबीआई जो नोट छापता है उसके एवज में उसको गोल्ड चाहिए होता है, उतना ही नोट छाप सकता है, राइट। इसी तरीके से फेड हाइक, फेड हाइक जब होती है तो वो अपनी फेड हाइक को मेंटेन करने के लिए क्या कर रहा है, गोल्ड को डंप कर रहे हैं, ठीक है ना। गोल्ड को डंप कर रहे हैं और उसी वजह से जो एशियन मार्केट है वो बाई कर रहे हैं गोल्ड को, राइट। तो जब गोल्ड को डंप कर रहे हैं तो गोल्ड की प्राइसेस तो नीचे ही जाने वाली है, ठीक है ना। बीच बीच में अगर ऊपर चला जाता है ये गोल्ड स्पॉट XAUSD तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे नहीं लगता कि ये short term प्रोस्पेक्टिव में नीचे आने वाला है। देखो इंट्राडे में दोस्तों मैंने हमेशा से बोला है, अगर आप फॉरेक्स ट्रेडिंग करते हैं, अगर आप फॉरेक्स ट्रेडिंग अलग चीज़ हो जाती है, राइट। अगर आप हाँ, जैसे फॉरेक्स ट्रेडिंग कर रहे हैं आप, राइट, एंड commodity कर रहे हैं आप, नेचुरल गैस क्रूड ऑयल में ट्रेड कर रहे हैं दोस्तों, वहाँ पे उनका नाम ही अनसर्टेनिटी है। अगर मैं बोलूँ कि अगर आप कमोडिटी में ट्रेड कर रहे हैं, मैं उसको अनसर्टेनिटी ट्रेडिंग बोलूँ तो उसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। लेकिन हर एक चीज़ का पैटर्न होता है, राइट। ऐसा नहीं कि कमोडिटी ट्रेड में इतनी सारी अनसर्टेनिटी तो आप कमा नहीं सकते। जितनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी होती है उतनी ज़्यादा कमाने के चांसेस भी होते हैं, लेकिन रिस्क भी ज़्यादा होती है। लेकिन हम रिस्क को अवॉइड करने के लिए हमने ढेर सारी स्ट्रैटेजीज अपना चुकी है। अगर आपको वो सारी स्ट्रैटेजीज चाहिए तो दोस्तों अजय का उल्टा चश्मा, आप नीचे जाइए और अजय का उल्टा चश्मा एक चैनल है मेरा, मोटिवेशनल चैनल है दोस्तों, आप ही के लिए बनाया ताकि उसमें सारी स्ट्रैटेजीज रहती है दोस्तों। अजय का उल्टा चश्मा 99 सब्सक्राइबर हो गए दोस्तों, जल्दी से 200 सब्सक्राइबर कर दीजिए दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल दबा लीजिए। यहाँ पे आपको सारे इंपॉर्टेंट स्टेप्स मिलेंगे दोस्तों यहाँ पे, ठीक है ना। तो बात कर लेते हैं आज इसके लेवल्स क्या रहने वाले। देखिए XAUSD में मैं पहले से बता देता हूँ दोस्तों, मैं काफ़ी बेरिश हूँ, मैंने पहले भी काफ़ी वीडियोस बनाए और देखिए जब डंप कर रहा है और कितना ज़्यादा नीचे डाउन आ चुका है वो अब अपने को देखना है, और कितना बचा हुआ डाउनफॉल वो भी अपने को देखना है। तो बात कर लेते हैं पहले वन आपको पता ही है, हम इंट्राडे बात करें, गोल्ड के इंट्राडे के बारे में बात करें या शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव ट्रेड के बारे में बात करें, हमेशा हम one day to one year का चार्ट देखते हैं। दैट्स फॉर, हाँ, ये हमारा पैट है, क्योंकि हम चाहते हैं कि, मैं चाहता हूँ कि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं, क्योंकि मेरा उद्देश्य यही है दोस्तों चैनल बनाने का, कि मेरे जो सब्सक्राइबर और जो पब्लिक है जो इंडिया में, जो काफ़ी लोग यू नो, अगर आप आगे पीछे अपने देखेंगे ना, काफ़ी लोग है ना, मतलब अननेसेसरी ट्रेडिंग कर रहे हैं। मैं उनको यही बोलता हूँ कि अननेसेसरी ट्रेडिंग है, उनको नॉलेज नहीं है, उनको स्किल नहीं है, उनको कोई मेंटर नहीं मिला है, राइट। बिना मेंटर के सीरियसली स्टॉक में अपनी, मेरे भी मेंटर्स रहे हैं, तो अब मैं खुद मेंटर बन गया हूँ <laughs> राइट। तो दोस्तों इस जर्नी के लिए आपको किसी न किसी का साथ चाहिए होता है, आपको कम्युनिटी चाहिए होती है, राइट। अगर आपके पास कम्युनिटी नहीं है, राइट, आप चाहते हैं कि मैं तो वन मैन आर्मी बन जाऊँ, तो दोस्तों वो यहाँ पे पॉसिबल था मेरे लिए, मैंने किया था, लेकिन हर आद-, मैं अपने आप की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन काफ़ी लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होता, बिकॉज आपको पता है, आप मुझे बताइए कि मैं ऑफिस में भी काम करता हूँ और मैं दिन के 3 या 4 वीडियोस बना रहा हूँ, राइट। तो ये मेरी, मेरी पैशन है, यू नो, ठीक है ना, कि वीडियो बनाना मुझे इंटरेस्ट आता है। आप सोच सकते हैं कि पिछले 3-4 महीने से किसी आदमी को अगर इंटरेस्ट नहीं है उसके बाद भी वीडियो बनाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है ना। तो ये एक इंटरेस्ट वाली बात है। तो दोस्तों जितना आपको ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा, जितना ज़्यादा आप चीज़ों को, if you have a seeking, seeking stuff in your mind, right, then you can do wonders, right. आपको सीखना पड़ेगा, राइट। तो चलिए दोस्तों, ये तो मेरा लेक्चर हो गया। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि, आ, यू नो, आप लोगों को किसी तरीके से समझाऊँ कि सिर्फ टिप लेके या सिर्फ ट्रेडिंग लेवल लेके, आ, कुछ नहीं होने वाला। It's waste of your time. Maybe आप मेरे टिप्स लेके तो आप कमाई लेंगे, लेकिन क्या ज़िंदगी भर आप मेरे टिप्स के ऊपर ही रहेंगे? ठीक है ना। मेरा उद्देश्य यही है कि आप खुद अपने सेल्फ डिपेंडेंट बने, यू नो। मैं वीडियोस तो ज़िंदगी भर बनाता रहूँगा, मैं हमेशा से बोलता हूँ one time subscriber is life time subscriber for me, right. चलिए बात कर लेते हैं लेवल्स क्या रहने वाले। देखिए वन वीक का चार्ट है। सॉरी गाइस, मैं थोड़ा सा लेक्चर वाले में, लेक्चर वाले जोन में चला गया था। वन वीक का चार्ट देखिए 1644.3 पे है, और अगर आप देखें तो यहाँ पे अगर मैं रेजिस्टेंस लेवल देखूँ, देखो दोस्तों, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं। दोस्तों मैं नॉर्मल चार्ट ही देखता हूँ। अगर आपको नॉर्मल चार्ट से फिबोनाची सीरीज जनरेट करना नहीं आता है तो अगर आपको वीडियोस चाहिए फिबोनाची सीरीज के लिए तो भी आप comment सेक्शन में लिख सकते हैं। हालांकि काफ़ी सारे वीडियोस आपको जैसे ही हरी पीली लाल मोमबत्तियाँ वाली बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, कैंडलस्टिक के सब एक जैसे ही होते हैं, राइट, कोई अंतर नहीं होता। फिबोनाची सीरीज सबके लिए एक जैसी होती है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। मैं नॉर्मल चार्ट से ही करता हूँ और मैंने बहुत एक्सेल किया नॉर्मल चार्ट से। तो मैं काफ़ी सिंपल सोबर, यू नो, अपनी स्ट्रैटेजी पे मैं ज़्यादा फोकस करता हूँ। अगर आपकी स्ट्रैटेजी सही रही ना, तो जो आपने गलतियाँ की, मिस्टेक की ना, उसको भी आप सुधार सकते हैं बाद में। देखिए वन मंथ का चार्ट क्या कह रहा है, देखिए बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है कि हाँ, थ्री मंथ का चार्ट देख लेते हैं। भाई साहब सिक्स मंथ का चार्ट देख लेते हैं दोस्तों।
Guys I say here yes tomorrow Monday अगर ये 1640 के नीचे जाता है, ठीक है ना, 1640 के नीचे जाता है, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, बड़ा क्रिटिकल है, वापस से रिपीट नहीं करूंगा। XAU USD globe gold spot, अरे भाई एक मिनट, वन मिनट, मच्छर खा गया लगता है <laughs> ठीक है। सो XAUSD में अगर 1640 के नीचे अगर ये जाता है और सस्टेन करता है for at least two to three minutes, बहुत बड़ा क्रिटिकल रेजिस्टेंस है दोस्तों। 1640 से अगर नीचे गया तो शॉर्ट टर्म का भी वही रेजिस्टेंस है दोस्तों, इंट्राडे का भी वो रेजिस्टेंस है। अगर 1640 के नीचे जाता है दोस्तों तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इमीडिएटली इंट्राडे लेवल्स पे हो सकता है कि आपको 1625 से 1628 के लेवल्स मिल जाए इंट्राडे लेवल्स पे, ठीक है ना। ये तो इंट्राडे का लेवल है। और अगर ध्यान से सुनेगा दोस्तों, अगर मैं वन ईयर का चार्ट भी देख लूँ, हम्म, तो मुझे लग रहा है दोस्तों अगर 1640 के बाद 1625 से 1628 का लेवल रहेगा, लेकिन अगर उसके बाद 1625 का लेवल भी तोड़ देता और सस्टेन करता नीचे, तो मुझे लगता है कि ये 1600 के नीचे जा सकता है, वापस से आपको 1500 वाले लेवल्स दिख सकते हैं। और दोस्तों मुझे लग रहा है कि यहाँ पे काफ़ी डाउनफॉल हो सकता है। अगेन मैंने हमेशा से बोला है कि जब भी आप कोई डिसाइड करें माइंड में, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, जब भी आप ट्रेडिंग करते वक्त कुछ डिसाइड करें माइंड में, तो आपको फटाफट से उसका बैकअप प्लान दूसरे वाले मगज ये ना <laughs> दिमाग में आ जाना चाहिए, ठीक है ना। इंसान के पास दो दिमाग होते हैं, राइट। एक दिमाग में आप हमेशा ये सोचिए जो बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सोचता है, लॉजिकली सोचता है, राइट, उसके बारे में करिए, लेकिन साथ में बैकअप प्लान आपका तुरंत स्पॉन्टेनियसली बनना चाहिए। क्योंकि मैंने सोच लिया, अगर देखो अगर ऐसा ही होता जैसा मैं सोच रहा हूँ, राइट, तो फिर तो बात ही क्या होती है। किसी के साथ ऐसा नहीं होता है, जो वो सोचता है अगर वही हो जाए तो मुझे लगता है कि फिर तो फिर कोई बात ही नहीं है, मार्केट में सभी सक्सेसफुल हो जाएंगे, राइट। ऐसा होता नहीं है, तो आपको भी पता है। लेकिन एक फ्रिक्वेंसी होती है कि भाई मेरे, मैं जो सोचूंगा 10 में से 9 वाली क्लिक हो जाएगी, आप जो सोचेंगे हो सकता है 6 हो जाए क्लिक, आपकी 6 कॉल क्लिक हो, राइट। लेकिन कुछ ना कुछ तो ऐसा रहेगा जिसमें कॉल क्लिक नहीं होती है। तो जब आपको पता है कि काफ़ी कुछ एक कॉल ऐसी होगी जो आपकी क्लिक नहीं होगी, जहाँ पे आपको लॉस हो सकता है, तो why not you build a strategies, right. हमेशा मैं ये प्रैक्टिस हमेशा फॉलो करता हूँ, जब भी मैं कोई ट्रेडिंग लेवल में कॉन्फिडेंट होता हूँ उसका बैकअप प्लान मैं पहले ही तैयार करता हूँ। यू नो बैकअप प्लान ज़रूरी है अगर आपका कॉल नहीं हुआ, ठीक है ना। नहीं तो काफ़ी लोगों को सुना होगा सर यार मैंने तो ये तो पक्का है, आज तो यार रिजल्ट इतना अच्छा आया मार्केट में, इक्विटी मार्केट में, चलो बजाज फाइनेंस का रिजल्ट इतना अच्छा आया, उसके बाद ये डाउन क्यों चला गया। काफ़ी बार ऐसा होता है ना, राइट। लेकिन डाउन क्यों चला गया उसके बहुत सारे रीजंस होते हैं, राइट। अभी इसमें भी होता है, गोल्ड में भी होता है कि गोल्ड में न्यूज़ तो आई है गोल्ड को, गोल्ड की प्राइस को बढ़ाने की, लेकिन चला गया डाउन, ठीक है ना। तो अब उसमें आप रोक बैठ के रो नहीं सकते हैं कि यार मैंने तो सही किया था। बिल्कुल आपने सही किया था, आपने लॉजिकल एक्सप्लेनेशन, टेक्निकल एनालिसिस किया था, लेकिन एट द एंड आपने लॉजिकल एनालिसिस सही किया हो या कुछ भी किया हो, अगर आपको नुकसान हो रहा है तो दैट्स इट, वही हमारा मेन गोल है, राइट। तो वहां पे आपको क्या करना है, रोने की बजाय आपको बैकअप प्लान करना है, राइट। उसके इम्प्लीकेशंस क्या है, क्यों नीचे गया, अगर वो मैनिपुलेशन है तो आपको वहां पे फिर से ले लेना है, समझ रहे हैं आप। अगर वो मैनिपुलेशन नहीं है, कोई पर्टिकुलर न्यूज़ है, तो आपको क्या करनी है, फिर हेजिंग करनी है आपको। तो ये तरह तरह की टेक्निक्स है, हेजिंग वगैरह और सारी स्ट्रेटेजीज वगैरह अजय का उल्टा चश्मा आपको देखने को मिलेगी, वहां आप जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो मैंने आपको यहाँ लेवल्स बता दिए, ठीक है ना। नीचे के लेवल्स शॉर्ट टर्म में अगर दोस्तों ये 1640 के नीचे आता है तो मुझे ईजिली शॉर्ट टर्म में मुझे लग रहा है 1600 के आसपास के लेवल्स मुझे दिख रहे हैं। हालांकि 1625 पे एक रेजिस्टेंस है, इंट्राडे में मुझे लगता है कि 1625 से 1630 28 के लेवल्स आपको मिल जाएंगे, जो भी आपको लेवल सूट करता है। अगर 1640 के नीचे सस्टेन करना चाहिए अच्छे तरीके से दोस्तों। ऊपर की साइड में लेवल्स बता देता हूँ आपको, 6 महीने का चार्ट देख लेते हैं। देखिए ऊपर की तरफ यहाँ पे क्लियर मुझे दिख रहा है कि अगर शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में अगर आप मुझसे पूछें आ, तो शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में मुझे देखो बहुत ऊपर के लेवल्स दिख रहे हैं, सोलह सौ पिचहत्तर के बाद ही मुझे कुछ दिख रहा है यहाँ पे कि शॉर्ट टर्म में कोई बाइंग हो सकती है, तो बहुत दूर है अभी लेवल। तो चलिए बात कर लेते हैं इंट्राडे ट्रेड के बारे में। देखिए इंट्राडे ट्रेड में मुझे अगर आप 1 मंथ का चार्ट भी देखें, 3 महीने का तो मैंने देख लिया, ठीक है ना, 1 वीक का चार्ट भी देख लेते हैं। तो भाई इंट्राडे में देखिए क्या है ना, अगर आपको यहाँ से सोलह सौ सैंतालीस के ऊपर जाता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, सोलह सौ सैंतालीस के ऊपर जाता है और सस्टेन करता है वहाँ पे एटलीस्ट 2 मिनट्स, तो मुझे लगता है कि आपको सोलह सौ बावन के सोलह सौ, इन ज़्यादा लेवल्स दिख नहीं रहे मुझे दोस्तों, इसीलिए मैं यहाँ पे ऊपर के लेवल्स में देख नहीं रहा हूँ। अगर आप मेरी माने तो ऊपर के लेवल्स जाए तो आप वेट एंड वॉच करो, किसी तरह के ऊपर के लेवल पे बाइंग नहीं करनी है। और मैं इनफैक्ट यही सजेस्ट करूंगा, क्योंकि देखिए ऊपर के लेवल्स मुझे लग रहा है कि बहुत ऊपर, अगर मैं बोलूँ आपको कि सोलह सौ बावन के ऊपर जाए तब जाके कोई इंट्राडे करो, सोलह सौ चौवालीस तो अभी है, फिर सोलह सौ बावन जाने के बाद मतलब एक अनफॉर्चुनेट ट्रेड हो जाएगा, मतलब जहाँ पे risk to reward ratio maintain नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से आपको वेट एंड वॉच करना चाहिए अगर ऊपर जाता है तो, ठीक है ना। देखो सोलह सौ सैंतालीस के अगर ऊपर जाता है ना तो फिर वेट एंड वॉच ही करो आप, ठीक है ना। नीचे आना चाहिए 1640 के नीचे, अगर नहीं आता तो आपको XAUUSD में आप रहने दीजिए। देखिए ज़बरदस्ती का मैं कोई ट्रेड बताता नहीं हूँ, ऐसा नहीं है कि मुझे हर बारी कोई ट्रेड देना है, मैं यहाँ पे वो थोड़ी हूँ कि देखो अपॉर्चुनिटी मैंने हमेशा से बोला है, आपका माइंडसेट अगर क्लियर है आपको अपॉर्चुनिटी पिक करनी है, आपको अननेसेसरी ट्रेड पिक नहीं करना है, अपॉर्चुनिटी पिक करनी है, राइट। अब बात कर लेते हैं हम गोल्ड मिनी, यहाँ पे हम गोल्ड मिनी फ्यूचर के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ऑन एंड ऑल अगर आप मुझसे पूछे, I am quite bearish in XAUUSD, right, really quite bearish about it, right, in short term perspective as well, in intraday. अगर अनफॉर्चुनेटली ऊपर जाता है तो देखिए मैं यहाँ पे हेजिंग के लिए बोल सकता था आपको, राइट, ठीक है। अगर मान लो मैं शॉर्ट टर्म में नीचे हूँ, अगर मेरे को पता है कि शॉर्ट टर्म में मैं नीचे जा रहा हूँ, ठीक है ना, तो ऊपर जाएगा तो वाई नॉट शॉर्ट, राइट। तो यहाँ पे मैं हेजिंग दे सकता था ना कि अभी यहाँ शॉर्ट कर लो, ऊपर जाए फिर शॉर्ट कर लो, राइट। लेकिन मैंने क्यों नहीं दी, इसीलिए मैं दोस्तों बोलता हूँ कि देखिए बहुत सारी मैं नॉलेज, ये स्टॉक मार्केट बहुत बड़ा है और नॉलेज है ना एक समुद्र की तरह है, ठीक है ना। आप जितना नीचे जाओगे ना फिर थोड़ा आगे जाओगे, फिर नीचे जाओगे ना, तो गहराई बढ़ती जाएगी, राइट, कभी कम नहीं होगी गहराई, राइट। अब यही चीज़ है दोस्तों, ये एक अलग एनालिसिस है कि आपको कौन सी स्ट्रैटेजी कहाँ यूज़ करनी है, इसके बारे में भी वीडियो बनाऊंगा आज के उल्टा चश्मा में, राइट। ऐसी स्ट्रैटेजी तो आपने बिल्ड कर ली, लेकिन कहाँ पे कौन सी स्ट्रैटेजी सही रहेगी उसके बारे में भी एक अलग से एनालिसिस होता है, उसकी भी एक अलग से स्ट्रैटेजी होती है। तो यहाँ पे हेजिंग फिट नहीं बैठती है, मैं बता नहीं पाऊंगा क्योंकि अभी वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों हमारी इंडियन मार्केट में, हमारे प्यारे इंडियन मार्केट में गोल्ड मिनी फ्यूचर के बारे में कि गोल्ड मिनी फ्यूचर में क्या रहेगा भाई साहब। तो देखिए अभी ट्रेड कर रहा है 49,987 में। मैंने आपको पहले ही बोल दिया था ये 50,000 के नीचे जाने वाला। अगर आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, गोल्ड में आप सर्च करिए, और अगर आप नेचुरल गैस में और क्रूड ऑयल में भी ट्रेड करते हैं तो मैं काफ़ी सारे अच्छे वीडियोस बनाए जो ट्रेंड कर रहे हैं, काफ़ी सारे वीडियोस अच्छे हैं। और, अ, देखो ट्रेंड तो क्या है दोस्तों, ट्रेंड करना तो मार्केटिंग है दोस्तों। आजकल तो जो वायरल वीडियोस होते हैं, जो जेन्युइन कंटेंट नहीं होते वो भी वायरल हो जाते हैं, और जो जेन्युइन कंटेंट वीडियोस होते हैं जैसे मेरे चैनल्स, उन वो वायरल ही होते हैं, राइट। वो हमेशा कछुए की चाल से चलते हैं। So it's all up to you guys. अगर आप जेन्युइन कंटेंट को सपोर्ट करना चाहते हैं, लॉजिकल एक्सप्लेनेशन, प्रॉपर नॉलेज, तो प्लीज़ वो करिए, क्योंकि जैसा आप करेंगे, देखो इकोनॉमिक प्रिंसिपल है, जैसी सप्लाई होगी वैसी डिमांड होगी। जिस तरीके से आप जो चाहेंगे, अगर आपको जेन्युइन कंटेंट चाहिए, काफ़ी लोग जेन्युइन कंटेंट के लिए बोलेंगे तो यूट्यूब पे वो लोग जो यूट्यूब वीडियोस है वो सब जेन्युइन कंटेंट डालेंगे, क्योंकि फेक कंटेंट कोई देखेगा नहीं। लेकिन अगर आपको सिर्फ वायरल वीडियोस चाहिए, आपको मसाला चाहिए, फेक वीडियोस चाहिए, तो उस तरीके से वीडियो से मिलेंगे आपको। तो ये आपके ऊपर है दोस्तों, पब्लिक के ऊपर रहता है। चलिए बात कर लेते हैं गोल्ड मिनी फ्यूचर के बारे में। देखो गोल्ड मिनी फ्यूचर में अभी क्या चल रहा है, देखिए इंडियन मार्केट और यूएस मार्केट अभी थोड़ा अलग-अलग चल सकता है। जैसे कि मैंने बोल रहा हूँ कि, अ, यूएस मार्केट तो डंप कर रहा है गोल्ड, तो definitely there can be a little bit, because Asian market में कुछ अलग हलचल हो रही है, लेकिन यहाँ पे ये भी डाउन हुआ है साथ में, देखिए, ठीक है ना। तो अब जो न्यूज़ आई ना, उसकी वजह से क्या होने वाला है, मेरी, मेरे हिसाब से प्राइस है ना और ज़्यादा डाउन जाने वाली है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है ना। मैं चार्ट देख लेता हूँ, ठीक है ना, ठीक है ना। एवर सिंस मैं कुछ एज्यूम करता हूँ ना, सॉरी फिर से इंग्लिश बोलना, जब, जब भी कोई मेरे दिमाग में ऐसा थॉट आता है ना कि यार ये तो डाउन जाएगा, सीरियसली उस जैसे ही थॉट आता है साइमल्टेनियसली पैरेलली यू नो फटाफट मेरे दिमाग में आता है कि इसका बैकअप प्लान क्या होगा, क्योंकि वर्स्ट केस में हमेशा पहले मान के चलता हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मैं पॉजिटिव नहीं नेगेटिव, ऐसा नहीं। देखो जब आप कोई चीज़ करते हो ना, तो अगर आपके उसके वर्स्ट केस पहले से पता हो तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी रहती है कि आप उसका बैकअप प्लान बना ले, राइट। लेकिन अब वर्स्ट केस हो जाता है और उसके बाद आप सोचो कि मैं बैकअप प्लान बनाऊँ, तो फिर आपको टाइम नहीं मिलता दोस्तों, राइट, ठीक है ना। तो वनडे का चार्ट देख लेते हैं दोस्तों। वनडे का चार्ट क्या कह रहा है, ठीक है ना। वनडे का चार्ट थोड़ा सा इन्होंने, अ, ऊपर गया है, ये रिकवर हुआ है, राइट, ठीक है ना। तो देखिए वनडे में वन वीक का तो कोई कहने का मतलब ही नहीं है। अ, क्या ये गिरावट बनी रहेगी, देख लेते हैं गाइस। ये फिर से क्रिटिकल लेवल्स पे आ चुका है एंड, uh, <laughs> 6 मंथ का चार्ट भी देख लेते हैं। पहले मैं आपको शॉर्ट टर्म में बता दूंगा दोस्तों कि क्या रहेगा। एंड, uh, फिबोनाची सीरीज आप जनरेट कर सकते हैं। तो देखिए जैसा कि दोस्तों, अ, मेरे को यहाँ पे अगर आप मुझसे पूछें तो देखिए अगर एक कल है ना गैप डाउन ओपनिंग होती है, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, ठीक है ना, दो स्ट्रेटेजी एक साथ इंप्लीमेंट करने वाला हूँ मैं, राइट। अब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। दो स्ट्रेटेजी एक साथ इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी, कभी कभार कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेटेजीज करनी पड़ती है जब आप श्योर नहीं होते हो, राइट, ठीक है ना। तो एक तो होगी गैप डाउन ओपनिंग, ठीक है ना, प्लस ध्यान रखें, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, एक तो होगी गैप डाउन ओपनिंग प्लस, पहले शॉर्ट टर्म में बता रहा हूँ, अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है और अगर गैप डाउन ओपनिंग में एक मतलब अगर आपको ये दिखता है, जैसे गैप डाउन ओपनिंग होती है मान लो 49,987 से, मान लो 49,984 पे खुलता है, तो क्या उसको गैप डाउन में कुछ खास गैप डाउन बोल पाएंगे हम? क्या उस गैप डाउन की, अ, उस गैप डाउन के, अ, मद्देनजर हम कुछ बोल पाएंगे कि ये एक्चुअल गैप डाउन है? क्योंकि देखो 49,983 पे गैप डाउन होता है, उसका कोई मतलब नहीं है, doesn't make any sense at all, right, कोई मतलब नहीं है, राइट। उसके बाद कुछ भी हो सकता है, ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, राइट। तो 49,987 है। अगर दोस्तों ये ध्यान से सुनेगा दोस्तों, अगर ये कल 49,950 के नीचे सस्टेन करता है, ध्यान से सुनेगा दोस्तों, 49,950 के नीचे सस्टेन करता है, तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में, शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में आपको 49,350 के लेवल्स मिल सकते हैं। Yes guys, short term prospective can be 1 day to 2 weeks, okay. आपको डेफिनेटली 49,200 टू 320, 350 के आसपास के लेवल्स इजीली मिल सकते हैं। वैसे तो यहाँ पे मुझे लेवल्स दिख रहा है दोस्तों फोर forty nine thousand two hundred fifty का लेवल दिख रहा है, लेकिन सेफर साइड वॉलेटिलिटी को मद्देनजर रखते हुए 49,300 के लेवल्स हम शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में अचीव कर सकते हैं। हो सकता है वन डे में भी अचीव हो जाए दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर ये तो शॉर्ट टर्म हुआ, इंट्राडे भी मेरा यही रेजिस्टेंस है दोस्तों। अगर 49,950 पे जाता है तो आपको ईजिली जो पहला लेवल है दोस्तों, राइट, वो हम डिराइव कर लेते हैं। यहाँ पे पहला लेवल आपको मिलेगा, 1 वीक के चार्ट से देख लेते हैं, सॉरी 3 मंथ के चार्ट से देखना पड़ेगा। पहला जो लेवल मिलेगा दोस्तों वो मिलेगा आपको 49,600 का, राइट, ठीक है ना। अगर 49,950 के नीचे जाता है तो वापस से forty nine thousand hundred, forty nine thousand six hundred के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। और अगर अब देखिए यहाँ पे बैकअप प्लान, हमेशा बैकअप प्लान मैं पहले रखता हूँ, बी प्लान हमेशा, you know B plan बहुत, बी प्लान एक्चुअली है ना ए प्लान से कहीं ज्यादा अच्छा होता है, you know हम उसको पता नहीं why we say B plan, you know, but B plan बहुत ज्यादा अच्छा होता है ए प्लान से, you know, क्योंकि ए प्लान तभी काम करता है जब बी प्लान हो आपके पास, राइट, सीरियसली, नहीं तो ए प्लान बिल्कुल थर्ड ग्रेड प्लान हो जाएगा, you know. तो बी प्लान में आपको क्या करना है, देखिए बी प्लान में क्या होगा, मान लो ये हिट नहीं किया, कुछ भी हिट नहीं किया हमारा, मैं मान के चलिए कि हमारा बिल्कुल ही एनालिसिस हिट नहीं हुआ। कभी कभार ऐसा होता है, सबके साथ होता है, राइट। तो हम क्या करेंगे, देखिए अगर ऊपर भी जाता है ना दोस्तों, देखिए यहाँ पे 50,000, देखिए अगर इसने 49,900 का ब्रेक लिया है तो मुझे नहीं लगता कि ये 50,000 के ऊपर सस्टेन करेगा। लेकिन जैसे ही मैंने बोला मुझे नहीं लगता है, तो मैं कौन हूँ, हैं? मैं कोई बहुत बड़ा महाराज हूँ कहीं का? नहीं हूँ ना, राइट। मुझे लगने ना लगने से मार्केट थोड़ी रिएक्ट करता है, राइट, ठीक है ना। हालांकि मुझे भी मार्केट को देख के ही मुझे अंदर रिएक्शन आ रहा है, कोई फीलिंग नहीं, कोई इमोशनल फीलिंग के चलते नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी मार्केट है, भगवान है, वो कुछ भी कर सकते हैं। मान लो 50,000 के ऊपर जाके सस्टेन करता है अच्छे तरीके से, कम से कम 4 से 5 मिनट ऊपर जाके सस्टेन करता है। देखिए अगर 50,000 के ऊपर जाता है दोस्तों, और लेकिन वहां पे कम से कम 4 से 5 मिनट सस्टेन करना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है। तो अगर 5 मिनट तक 50,000 के ऊपर सस्टेन करता है तो मुझे लगता है वापस से आपको ऊपर के लेवल मिल सकते हैं 50,600 के। लेकिन जितना ऊपर जाए दोस्तों, ध्यान रखिएगा दोस्तों, जितना ऊपर जाए उतना मैं शॉर्ट करने वाला हूँ गोल्ड को। गोल्ड डेफिनेटली मुझे लगता है 49,300 के नीचे आएगा। अगर ऊपर जाता है तो फिर से एक अपॉर्चुनिटी बनती है शॉर्ट करने की, राइट। तो अगर ये 50,000 के ऊपर सस्टेन करता है फॉर एटलीस्ट 5 मिनट, तो आपको क्या करना है, थोड़ा उसको बढ़ने दीजिए। उसके बाद एक अगर अच्छा स्पाइक आता है, जैसे 1% का स्पाइक आता है या कभी अगर ऐसा आता है, तो वो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी गोल्ड में, <laughs> राइट। गोल्ड में गोल्डन अपॉर्चुनिटी, शायरी हो गई, राइट। तो वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगी और वहाँ पे आप शॉर्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो on and all in short term prospect I am quite bearish, even in intraday also I am quite bearish. पता नहीं आज क्या पैटर्न बना है दोस्तों, नेचुरल गैस में भी बीरिश हूँ, क्रूड ऑयल में भी बीरिश हूँ और गोल्ड में भी बीरिश हूँ, लेकिन इन तीनों के बी प्लान भी है। कल कोई ऐसा दिन भी आ सकता है कि मैं तीनों में बीरिश हूँ और तीनों अप चले जाए, राइट। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हमको कोई गल नहीं, हमारे पास बी प्लान रेडी है, हमारे पास हेजिंग है, हमारे पास स्ट्रैटेजीज है, हमारे पास रिस्क एनालिसिस है, रिस्क मैनेजमेंट है, वो सब कुछ मैंने अजय का उल्टा चश्मे में ऑलरेडी बता रखा हूँ, राइट। तो हमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। So I always sleep very you know कहा मतलब कोई दिक्कत नहीं भाई, कल मार्केट में जो भी होता है मेरे पास उसका बैकअप प्लान है, तो अच्छी नींद आएगी दोस्तों, ठीक है ना। तो मैं वीडियो यहीं एंड करता हूँ दोस्तों, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा दोस्तों। एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, पता नहीं क्या हो रहा है दोस्तों, इतना एफर्ट देने के बाद भी लोग, अ, पता नहीं बिना लाइक के वीडियो चले जाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करिए। अगर आ-, अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे मोटिवेशन मिलता है हमको, और फिर हमको और ज़्यादा वीडियोस बनाने की यू नो तमन्ना होती है, क्योंकि एज ए मोटिवेशनल स्पीकर्स जो होते हैं उनको भी मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, राइट। ऐसा नहीं होता, टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर कोई भी हो संदीप माहेश्वरी, आपको क्या लगता है संदीप माहेश्वरी को मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है? ऐसा कोई आदमी नहीं जिसको मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं हो इसी में, राइट। जिसको मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं होगी वो आदमी भगवान बन जाएगा यहाँ पे। तो मोटिवेशन की मुझे भी ज़रूरत है ताकि मैं आपको कुछ और अच्छे मोटिवेशनल वीडियोस बना सकूँ। मेरा मोटिवेशन ये रहेगा कि आप मेरे अगर कंटेंट को सपोर्ट करते हैं तो प्लीज़ उसको शो करें, प्रेजेंट करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, ठीक है ना। तो जितनी ज़्यादा पब्लिक होगी, जितनी ज़्यादा ऑडियंस होगी दोस्तों, मुझे वीडियो बनाने में उतना ही ज़्यादा मजा आएगा दोस्तों। तो with this niceful thought, this is Ajay and signing off.